हेलो दोस्तों, welcome to PWOnlyIAS। Date है आज की 2 June 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim booster news Discussion के अंदर। देखिए, जैसा कि आप सभी की डिमांड थी कि सर Prelim booster के अंदर थोड़ा आप सी सेट Discussion भी करिए, तो बिल्कुल आज मैं आपके लिए एक होमवर्क भी लाया हूँ। तो एक क्वेश्चन आपको वहाँ पे सॉल्व करना होगा जिसका मुझे आप नीचे आंसर बताओगे। तो साथ ही साथ आपको बताया था मैंने कि सी सेट वीकली भी हम डिस्कस क्या करेंगे, तो वो भी संडेज को संडेज आपको मिलता रहेगा। बाकी साथ ही साथ जो आपने बोला था ना कि True/False की जगह हमें दूसरे क्वेश्चन चाहिए, तो डेफिनेटली टीम उसके ऊपर वर्क कर रही है। एक से दो दिनों के अंदर आपको वो फॉर्मेट भी आपको देखने को मिल जाएगा, राइट। आगे बढ़े उससे पहले एक छोटे से इन्फॉर्मेशन है। देखिए, काफ़ी बार ना स्टूडेंट्स को काफ़ी दिक्कत आती है कि जो यूपीएससी सीएसई का सिलेबस है समझ नहीं आता कि उसको कैसे पढ़ना है, कैसे उसको डिकोड कर पाएँ। तो उसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए हमारी टीम की तरफ से आज शाम पाँच बजे यानी कि 2 जून शाम पाँच बजे एक वेबिनार होगा। सर इस वेबिनार को कौन कंडक्ट करेगा? देखो, जो लोग मुझे नहीं जानते तो डेफिनेटली मैं तो हूँगा ही, मेरा नाम ऋषभ है, ठीक है। और उसके साथ ही साथ आपके फेवरेट पारस जैन सर भी यहाँ पर इस सेशन के अंदर होंगे। पारस सर का भी बहुत ही एक्सपीरियंस रहा है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को इन्होंने मेंटर किया है ओवर the times, बहुत से स्टूडेंट्स ने उनमें टॉपर्स भी निकल कर आए हैं, जैसा कि जो पीएसआईआर के अंदर बहुत सारे एस्पिरेंट्स का यहाँ पे देखने को मिला है। तो डेफिनेटली आज शाम आप पाँच बजे हमारा ये जो वेबिनार होगा उसको अटेंड कीजिए। स्पेशली जो बिगिनर्स है ना, उनके लिए तो ये जो वेबिनार है ये काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाला है, कंसिडरिंग the fact कि इसके अंदर हम ये भी डिस्कस करेंगे कि देखो आज के टाइम पर आप नोटिस करो कि कंटेंट ना बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिल जाता है। अब ऐसे में यही समझ नहीं आता कि क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है। तो इस तरह से जितने भी कुछ मुद्दे हैं जो आपको सिलेबस को समझने के अंदर, इस एग्जाम को क्रैक करने के अंदर हेल्प करेंगे, तो वो सारे इश्यूज हम कहीं ना कहीं डिस्कस करेंगे, एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग बनाएंगे, नोट मेकिंग कैसे करनी चाहिए, जो आपके कुछ डाउट्स होते हैं ना कि करंट अफेयर्स को कितना पढ़ना है कैसे पढ़ना है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं। अब इस पर्टिकुलर वेबिनार का जो लिंक होगा ना, मैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे डलवा दूंगा। हमारा टेलीग्राम है OnlyIASnothingelse। कुछ लोग पूछते भी रहते हैं सर Prelim booster की पीडीएफ नहीं मिलती। देखो पीडीएफ यहाँ पे अपलोड होती है OnlyIASnothingelse पे। तो इस टेलीग्राम चैनल को आप डेफिनेटली ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर मैं वेबिनार का लिंक भी डलवा दूंगा, ठीक है। साथ ही साथ पीडीएफ भी आपको मिलती रहेगी। तो मेक श्योर इस टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए और भूलना नहीं है, 2 जून यानी कि आज शाम आपको पाँच बजे हमारे साथ यहाँ पे जुड़ जाना है, राइट। ये आपका होमवर्क रहेगा यूपीएससी सी सेट 2023 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, इसको ट्राई कीजिए। थोड़ा इजी क्वेश्चन से मैंने आज स्टार्टिंग करी है, फिर धीरे धीरे हम और भी डिफिकल्ट क्वेश्चन साथ साथ लेते रहेंगे। आगे चलते हैं, डिस्कस करते हैं अहिल्याबाई होलकर जी के बारे में। देखो डिस्कस क्यों कर रहे हैं, दरअसल में जो सीएम है ना महाराष्ट्र के, एकनाथ शिंदे जी, उन्होंने अनाउंस किया है कि जो अहमदनगर सिटी है उसका नाम बदल के क्या रखा जाएगा, अब अहिल्या नगर रखा जाएगा। दरअसल में ये है अहिल्याबाई होलकर जी, इनका जन्म हुआ था कब, 1725 के अंदर, ठीक है। अब इनकी टू नाइंटी एट्थ बर्थ एनिवर्सरी है। उस उपलक्ष्य के अंदर क्या किया गया है, ये सिटी का नाम चेंज कर दिया गया है। और महाराष्ट्र के सीएम का ऐसा कहना है कि वहाँ के जो लोकल लोग थे उनकी ये डिमांड थी कि यहाँ पर इस जगह का नाम अहिल्यानगर रखा जाए। अब देखो इनके बारे में ना हमें चलो पढ़ तो लिया, न्यूज़ तो पढ़ ली, पर हिस्ट्री के अंदर हमें जाना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि इनका क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है, तो वो सारी चीज़ें हम समझेंगे। दरअसल में इन्होंने क्या किया था, महेश्वर जो कि आज के टाइम पर मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है, उसको होलकर डायनेस्टी की सीट की तरह एस्टेब्लिश किया गया था। किसके द्वारा? अहिल्याबाई होलकर जी के द्वारा। इनका बर्थ हुआ था एक मराठी हिंदू फैमिली के अंदर, ठीक है, मानकोजी शिंदे हो गया, सुशीला शिंदे इनके फादर एंड मदर थे। कहाँ पर हुआ था सर? अहमदनगर के अंदर ही, चोंडी विलेज के अंदर, राइट। इनकी शादी हुई खांडेराव जी के साथ, ठीक है, और इनके हस्बैंड की डेथ जब हुई बैटल ऑफ कुंभेर के अंदर, उसके बाद इन्होंने मालवा का कंट्रोल अपने पास ले लिया, ठीक है। 1767 में अहिल्याबाई को क्राउन किया गया as the queen of Indore, ठीक है। तो बीच में आप देखोगे कि इनके फादर इन लॉ हो गया, सन हो गया, उनकी भी डेथ हुई है। उसके बाद ये अब ये क्राउन ऑफ मतलब क्वीन ऑफ इंदौर बनी 1767 के अंदर। ध्यान रखना ये लगभग 30 साल, ठीक है, सत्ताईस अट्ठाईस से 30 साल के तक लगभग नियरली क्वीन रही हैं वहाँ की, वहाँ की रानी रही हैं, ठीक है। तो महेश्वर जब तक ये क्वीन थी ना, उस टाइम तक क्या देखने को मिला, जो महेश्वर था वही आपको इनकी कैपिटल सिटी देखने को मिली। उसके बाद 1818 में क्या होता है, जो मल्हार राव होलकर, मतलब इनकी डेथ तो देखो होगी 1795 के अंदर, उसके लगभग 23 साल के बाद यानी कि 1818 के अंदर मल्हार राव होलकर ने क्या किया, कैपिटल को इंदौर शिफ्ट कर दिया। इनके टाइम पर कहाँ थी, महेश्वर के जो थी वहां पर उसकी कैपिटल हुआ करती थी। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि इन्होंने क्या क्या काम करवाए। देखो इन्होंने बहुत सारे मंदिर, घाट और धर्मशालाएं बनाई अलग अलग पार्ट्स ऑफ इंडिया के अंदर। आप जानते हो देखो औरंगजेब के द्वारा ना कुछ पर्टिकुलर ऐसे साइट्स थी जिनको डिस्ट्रॉय किया गया था, तो इन्होंने बहुत सारे उनको रिस्टोर किया, वापस से उनको ठीक करने का काम, उन सेक्रेड साइट्स को वापस से रिस्टोर करने का काम इनके द्वारा किया गया। जैसे फॉर एग्जांपल कुछ मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, लिस्ट एक्चुअल में बहुत लंबी है पर उनमें से कुछ प्रोमिनेंट मैंने यहाँ पे इंक्लूड किए हैं। जैसे आज के टाइम पर जो विष्णुपद टेम्पल आपको गया बिहार में देखने को मिल जाएगा, वो इनके द्वारा बनाया गया, ठीक है। विश्वनाथ टेम्पल वाराणसी का हो गया, वो इनके द्वारा बनाया गया। साथ ही साथ सोमनाथ ज्योतिर्लिंग आपको गुजरात में देखने को मिलता है, उसका रेनोवेशन हो गया, ठीक है। घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग एट औरंगाबाद महाराष्ट्र, वो हो गया। इस तरह से देखो लिस्ट बहुत लंबी है। ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग टेम्पल का रेनोवेशन हो गया, वाराणसी के घाट्स हो गया, जैसे कि मणिकर्णिका घाट्स हो गया, दशाश्वमेध घाट हो गया, शीतला घाट हो गया। उसी तरह से गया, अयोध्या, मथुरा, हरिद्वार, कांची, अवंती, द्वारका, ठीक है ना, बद्रीनारायण, रामेश्वर, जगन्नाथपुरी, इन पर्टिकुलर साइट्स को और थोड़ा अच्छा किया गया, राइट। साथ ही साथ गंगा वाटर का पानी अलग अलग जगह पे मिल पाए, ठीक है ना, तो ये भी सारी चीजें इनके द्वारा करी गई। कुछ और काम भी थे, जैसे फॉर एग्जाम्पल इन्होंने इंश्योर किया कि भैया एक होती है फैमिली, एक होता है स्टेट। अब ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि जो स्टेट का खजाना है वो पर्सनल फैमिली के लिए यूज होता रहे, ठीक है ना। तो इन्होंने इसको सेपरेट किया, स्टेट का रेवेन्यू अलग, पर्सनल यूज का अलग, ठीक है। साथ ही साथ वुमेन के लिए इन्होंने काम किया, वुमेन एजुकेशन हो गया। सती प्रथा के अगेंस्ट इन्होंने आवाज उठाई थी कि ये एक सही प्रैक्टिस नहीं है, वेल्स तो हमने देखा ही, बहुत सारे रेस्ट हाउस इन्होंने कंस्ट्रक्ट किए। इसी तरह से इंदौर ना पहले एक बहुत ही छोटा सा गांव हुआ करता था, अब आज के टाइम पर तो देखो इंडिया की सबसे ब्यूटीफुल सिटी है, ठीक है, सबसे क्लीनेस्ट सिटी है वो इंदौर। तो उस डायरेक्शन में काम इनके द्वारा किया गया। साथ ही साथ आप नोटिस करोगे जो महेश्वर था उसके अंदर भी अलग अलग चीज़ें, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, वीविंग, टेक्सटाइल, ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन यहाँ पे रहा है। 70 की एज में नाइनटीन सेवेंटी नाइन्टी फाइव के अंदर इनकी डेथ हो जाती है, पर इनका कॉन्ट्रीब्यूशन डेफिनेटली इतना ज़्यादा था कि बहुत सारे लोगों को इसने इंस्पायर किया, राइट। अगले टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, sorry, that is CITES project. Sir CITES क्या है? CITES stands for city investments to innovate, integrate and sustain project. I repeat, city investment to innovate, integrate and sustain project. दरअसल में है क्या ना, कैबिनेट ने इसको नॉट दे दी है, अब इसका सेकंड फेज देखने को मिलेगा साइटिस 2.0। अब नाम में ही क्या है, city investment to innovate, integrate and sustain. तो होता क्या है ना, देखो हम जैसे फॉर एग्जांपल आप नोटिस करो, आपने जो सुना होगा ना, जो हमारे स्मार्ट सिटी मिशन है, ठीक है, उसके अलावा भी आप नोटिस करो हमारे यहाँ ना कहीं ना कहीं अर्बनाइजेशन की एक तरह से वेव चल रही है, बहुत तेज़ी से हम अर्बनाइज हो रहे हैं। अब ऐसे अर्बनाइजेशन के टाइम के ऊपर ना जैसे कुछ मुद्दे होते हैं, जैसे वेस्ट मैनेजमेंट का मुद्दा हो गया, ठीक है, क्लाइमेट का मुद्दा हो गया, ये सारे मुद्दे थोड़े पीछे छूट जाते हैं कि क्लाइमेट हम ना कहीं ना कहीं अर्बनाइजेशन के अंदर इतना तेज़ी से आगे घुस गए हैं कि ये इस तरह के मुद्दों पर ध्यान नहीं दे पाते। तो साइटिस जो है ना वो दरअसल इसी के अंदर काम करता है। कैसे काम करता है? उसका फोकस यही है कि हाँ, हम जो अलग अलग चीज़ें हैं उन तो उनको उनके अंदर वेस्ट मैनेजमेंट हो गया, क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग जो इश्यूज हैं उनके रिगार्डिंग हम पॉलिसीज बना पाएँ, ये सारे मुद्दे हमें यहाँ पे साइटिस के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो इनोवेशन हो गया, इंटीग्रेशन हो गया एंड सस्टेनेबिलिटी के ऊपर हमारा फोकस है। ध्यान रखना ये प्रोग्राम स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत ही हमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अलग अलग लेवल्स के ऊपर फोकस है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप नोटिस करो सिटी लेवल के ऊपर क्या होगा, सिटी लेवल के ऊपर होगा वेस्ट मैनेजमेंट के ऊपर फोकस, और यहाँ पर हम प्रमोट करेंगे सर्कुलर इकोनॉमी। सर इसका सर्कुलर इकोनॉमी का मीनिंग क्या होता है? देखो बहुत ही सिंपल मीनिंग है, मैं आपको समझाता हूँ एक सेकेंड। जैसे मान लो आपने कोई प्रोडक्ट था, आपने उस प्रोडक्ट को यूज किया, यूज करके उसको फेंक दिया, मतलब ठीक है ना, खत्म हो गया वो प्रोडक्ट इस तरह से, तो ये इसको बोलते हैं हम लीनियर इकोनॉमी। आपने उसको, उसको उपयोग किया, उसको फेंक दिया और बात खत्म। पर खुद सोचो अगर प्रोडक्ट को हम फेंकें, मान लो फेंकने से पहले कहीं ना कहीं उसको या तो रिसाइकल कर दें, उसको रीयूज कर दें, तो क्या होगा, ये एक तरह से ना हम उस प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ को बढ़ा सकते हैं कुछ चेंजेस करते हुए, और वेस्ट को भी कम किया जा सकता है। बिल्कुल, अब ये बनाना एक तरह का सर्कल, इसी को क्या बोलते हैं हम, सर्कुलर इकोनॉमी, जो हम बोलते हैं ना रीयूज, रिसाइकल, ठीक है ना, रिड्यूस, ये सारे थ्री आर के प्रिंसिपल हमें सर्कुलर इकोनॉमी के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो सिटी लेवल के ऊपर फोकस है वहां पर। स्टेट लेवल के ऊपर हम क्या करेंगे, कुछ क्लाइमेट ओरिएंटेड हम रिफॉर्म एक्शंस लेकर आएंगे। एंड लास्टली उसी तरह से हम क्या करेंगे, हम बात करेंगे जब नेशनल लेवल की, तो नेशनल लेवल के ऊपर हम बात करेंगे नॉलेज डिसेमिनेशन की। तो ये सारी बातें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो ये जो साइटिस 2.0 होगा ये इंप्लीमेंट किया जाएगा कहाँ पे, अभी 18 सिटीज़ के ऊपर यहाँ पे किया जाएगा। साथ में अगर आप नोटिस करो तीन मेजर कंपोनेंट्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। एक हो गया फाइनेंशियल एंड टेक्निकल सपोर्ट यहाँ पे आपको मिलेगी। उसके अलावा अडेप्टेशन एंड मिटिगेशन। अडेप्टेशन का मीनिंग क्या होता है? अडेप्टेशन का हिंदी में मीनिंग होता है अनुकूलन और मिटिगेशन का मतलब होता है शमन। कहने का मीनिंग क्या, जो अनुकूलन होता है ना वो हम कहते हैं कि कैसे हम क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके साथ कैसे अडॉप्ट करें, अडेप्ट करें, मतलब जो उसके प्रभाव होंगे उसके हम कैसे निपट सकते हैं, वो अनुकूलन के अंदर आ गया। मिटिगेशन के अंदर क्या हो गया, जो शमन होता है, शमन के अंदर हम बात करते हैं कि जो क्लाइमेट चेंज है उसके जो कॉजेज हैं उनसे हम कैसे निपट पाएं, जो उसके कारण है ना, उसके पीछे के जलवायु परिवर्तन के पीछे का जो कारण है उनसे हम कैसे निपटा जाए, कैसे उसको कम किया जाए, उसके जो मिशंस को, ये सारे हमें देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ जो तीसरा कंपोनेंट है वहां पर स्टेट लेवल के ऊपर, सेंट्रल लेवल के ऊपर और सिटी लेवल के ऊपर कैसे कैसे हम यहाँ पे काम कर सकते हैं, ये सारे यहाँ पे इंटरवेंशन देखने को मिल जाएंगे। तो इसका टाइम पीरियड रहेगा 4 साल का, 2023 से 2027। ध्यान रखना है कि ministry of housing and urban affairs हो गया, ठीक है ना, ये तो है। इसके अलावा कुछ और पार्टनरशिप्स हैं जैसे AFD, French development agency हो गया यहाँ पे, ठीक है ना, कुछ और ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यूरोपियन यूनियन हो गया, NIUA हो गया, ये सारे हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। इसको जो साइटिस का पहला वर्जन था वो लॉन्च हुआ था 2018 के अंदर। अब यहाँ पे 1760 करोड़ का लोन आएगा यहाँ से इन AFD के द्वारा, KFW के द्वारा, ठीक है ना, और साथ ही साथ टेक्निकल असिस्टेंस आएगी किसके द्वारा, यूरोपियन यूनियन के द्वारा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हमें पता होने चाहिए थे। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is world's largest grain storage plant. अब इसको समझते हैं सर, इसका मीनिंग क्या है। देखो आप ना हमारे किसान भाइयों को समझो, जो हमारे फार्मर्स होते हैं, ठीक है सर। अब फार्मर्स को दिक्कतें क्या आती हैं, मान लो कोई चीज़ उन्होंने प्रोड्यूस करी, कुछ चीज़ बना ली, ठीक है ना, अब क्या होगा उसके बाद उनके पास ना स्टोरेज की बड़ी कमी रहती है, ठीक है। अब स्टोरेज क्योंकि है नहीं तो होता पता क्या है, इनको अपने सामान को बेचना ही पड़ता है, ये उसको स्टोर करके नहीं रख सकते। अब मान लो मार्केट में दाम कम मिल रहे हैं इनको, तो इनको ना उसी रेट के ऊपर कम दामों के ऊपर भी बेचना पड़ता है। क्यों? क्योंकि अगर नहीं बेचेंगे तो भैया स्टोरेज है नहीं, तो वो चीज़ खराब हो जाएगी। तो इसको क्या बोलते हैं, डिस्ट्रेस सेल, ठीक है ना। तो साथ, साथ ही साथ आप नोटिस करोगे अगर स्टोरेज नहीं है तो हमारे जो फूड ग्रेन्स होते हैं वो हम उनको स्टोर नहीं कर पाएंगे, तो वो डैमेज हो जाएंगे। अब इसी वजह से कई बार क्या होता है, हमारे क्योंकि चीज़ें डैमेज हो जाएंगी तो हमें दूसरी कंट्रीज के ऊपर इंपोर्ट के लिए डिपेंडेंट रहना पड़ेगा, राइट। तो ये सारे कुछ ना कुछ हमें इश्यूज देखने को मिलते हैं। ऊपर से क्लाइमेट चेंज होता है तो और इम्पैक्ट आ जाता है। अब यहाँ पर ये जब ये सारी दिक्कतें आ रही हैं तो हमारी टीम, हमारी जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा क्या किया गया है, उसके द्वारा फोकस किया गया है कि हम पता क्या करेंगे, हम हर ब्लॉक के अंदर क्या करेंगे, एक गोडाउन बनाएंगे, ठीक है सर। ये गोडाउन कितना हो गया, ये होगा आपका 2000 टन का, ठीक है, 2000 टन की उस गोडाउन की कैपेसिटी होगी। ठीक है सर, ये गोडाउन की मदद से होगा क्या? देखो यही सारे इश्यूज जो हमने बात करी ना कि स्टोरेज नहीं है, वो स्टोरेज वहां पे बन जाएगी, और स्टोरेज बन जाएगी तो किसानों को फायदा होगा, हमारी फूड सिक्योरिटी को फायदा होगा, और साथ ही साथ क्या होगा, यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज यानी कि रोजगार के जो प्रावधान होंगे वो भी बनेंगे, है कि नहीं। तो इस तरह से हमारा फोकस क्या है, world largest grain storage plan बनाने का है इस पर्टिकुलर चीज के थ्रू। तो यूनियन गवर्नमेंट, यूनियन कैबिनेट है, उसने इस तरह से अप्रूवल दे दिया है इसके रिगार्डिंग। आईएमसी बनेगी एक इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी जो कि इसके रिगार्डिंग वर्क करेगी। अब ध्यान में रखना, इसके लिए ना हम क्या करेंगे, एक लाख करोड़ रुपया खर्च करेंगे इस पूरे प्लान के लिए। सर प्लान मतलब ये जो गोडाउन बना रहे हैं ना, ये तो ऐसे थोड़ी बन जाएंगे, पैसे भी तो लगेंगे इसके लिए, बिल्कुल। तो एक लाख करोड़ रुपए का खर्च करेंगे। पर आप अब लोग सोच रहे होंगे सर ये एक लाख करोड़ रुपए तो बहुत ज्यादा होता है, ये कहाँ से आएगा, क्या हम नया पैसा निकाल के आ रहे हैं क्या कहीं? देखो ऐसा नहीं है, दरअसल में कोई नया पैसा नहीं इसके लिए है। मैं समझाता हूँ आपको। हमारे पास ना, जैसे आप जानते हो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री हो गया, ठीक है सर, आप मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स आप जानते होंगे, उसी तरह से जो फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन वही वाली मिनिस्ट्री, और साथ ही साथ ministry of food processing and industry हो गया। तो इस तरह से हमारे पास ना डिफरेंट डिफरेंट मिनिस्ट्रीज हैं, ठीक है। इन डिफरेंट मिनिस्ट्रीज के आगे कुछ अलग अलग प्रोग्राम चलते हैं, जैसे for example agri infrastructure fund हो गया, कुछ हमारे प्रधानमंत्री formalisation of micro food enterprises हो गया, साथ साथ हमारा प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना हो गया। तो इस तरह से ना बहुत सारी अलग अलग स्कीमें चलती हैं। अब क्या हम कर रहे हैं ना, ये अलग अलग स्कीम्स को हम कन्वर्ज कर रहे हैं। समझ पाए या नहीं समझ पाए? यहाँ पर ना ये सारी स्कीम्स को हम कन्वर्जेंस की बात कर रहे हैं कि इनको हम इन जो अलग अलग स्कीम्स को इनको एक तरह से इम्प्लीमेंट करें, इनके लिए सिंगल हम एक तरह से इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें, तो कई बार जो डुप्लीकेशन होता है एफर्ट का वो हम कम कर पाएंगे। तो ध्यान में रखना एक लाख करोड़ रुपया अलग से नहीं आ रहा, ये इन्हीं जो अलग ऑलरेडी मिनिस्ट्रीज के पास जो कुछ स्कीम्स रन कर रही थी उन्हीं की हम कन्वर्जेंस के थ्रू इसको यूटिलाइज करेंगे ताकि हम अच्छे से स्टोरेज का जो प्लान है उसको इम्प्लीमेंट कर पाएं। तो ये एम तो हमने समझा ही दिया कि कैसे क्रॉप डैमेज कम होगा, डिस्ट्रेस सेल कम होगा, ये हो गया। एक लाख करोड़ की यहाँ पे बात करी गई है। इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी को यहाँ पे चेयर कौन करेगा, ये चेयर करी जाएगी बाय मिनिस्टर, हमारे जो कॉपरेशन मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, ठीक है, होम मिनिस्टर भी वही हैं, तो इनके द्वारा इसको चेयर यहाँ पे किया जाएगा। एक बात और कि इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे ले करना है ये बताएंगे, और साथ ही साथ यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है कि इनको पैक्स को। दरअसल में ना है क्या, ये जो पूरा प्रोग्राम है ना ये कोऑपरेटिव्स की मदद के थ्रू रन किया जाएगा, क्योंकि कोऑपरेटिव्स का आप नोटिस करो कि इनका दायरा काफ़ी बड़ा होता है, काफ़ी इनके पास पहुंच होती है, काफ़ी रीच इनकी ज़्यादा होती है, तो उसके द्वारा हम इसको इंप्लीमेंट कर रहे हैं। और वहाँ रोल आता है किसका, पैक्स का। पैक्स क्या होता है, प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज। दरअसल में अगर आप नोटिस करो, जैसे हमारे मान लो छोटे किसान हो गए, ठीक है, छोटे किसानों को क्रेडिट देने का काम ना पैक्स वगैरह कर देती हैं। ये ना सबसे छोटा स्मॉलेस्ट मतलब कोऑपरेटिव क्रेडिट यूनियन होता है।
ठीक है, जो पैक्स की बात करते हैं तो कुछ ग्रास रूट लेवल के ऊपर क्रेडिट कैसे देना है वो पैक्स के द्वारा किया जाता है। तो उनको यहाँ पे हम यहाँ पे सिलेक्ट कर रहे हैं। तो अभी के लिए फिलहाल क्या है, पहले हम 10 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर हम ये चीज़ रन करके देखेंगे, अगर वो चीज़ सक्सेसफुल हुई फिर पूरा पैन इंडिया हम उसको देख लेंगे। तो यहाँ से कुछ सीख मिलेगी हमें, हम उसको पूरे जब पैन इंडिया इंप्लीमेंट करेंगे तो उन पर्टिकुलर लर्निंग्स को वहाँ पे हम इंप्लीमेंट करेंगे। तो इसको इंप्लीमेंट करेगा कौन दरअसल में, मिनिस्ट्री ऑफ जो कोऑपरेशन है, जिसके कौन मिनिस्टर हैं, अमित शाह जी। तो इस तरह से ये चीज़ वर्क करेगी, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें वही हैं, कैसे हम इसको इंप्लीमेंट करेंगे, फार्मर्स को प्रॉपर फैसिलिटीज मिल पाएंगी और उनको वो सेल कर पाएंगे पैक्स को, और उनको कुछ एडवांस पेमेंट मिल जाएगी। इनफैक्ट ना अगर मान लो एक हमारा जैसे किसान है, इस किसान ने ना अपना सामान गोडाउन में रखा हुआ है, ठीक है ना। अब गोडाउन में सामान तो पड़ा हुआ है पर अभी बिका नहीं है वो, तो यहाँ पर बीच में इस टाइम के अंदर ना हो सकता है किसान को थोड़ा पैसे की जरूरत पड़ जाए, ठीक है ना। तो यहाँ पर पता क्या हो सकता है, इस किसान को ना 70% तक का लोन भी मिल सकता है। मान लो उसने 1 लाख रुपए का जो सामान था ना यहाँ पर इस गोडाउन में रखा हुआ है, ठीक है ना, तो यहाँ से उसको ना 70,000 रुपए का, ठीक है, 70% लोन मिल सकता है, यानी कि 70,000 रुपए का इसको लोन भी मिल सकता है इन डिफरेंट डिफरेंट सोसाइटीज के रिगार्डिंग। तो डेफिनेटली यहाँ पर किसान को इस डायरेक्शन में भी हेल्प मिल जाएगी। तो I hope आप ये भी समझ गए होंगे कि world largest grain storage plan आखिर क्या है। अगले टॉपिक की तरफ आगे चलते हैं, that is tele law programme. Sir इसका मतलब क्या है? देखो इसका मतलब भी बहुत ही सिंपल है। जैसे मान लो मैं एक इंसान, मैं एक नॉर्मल पर्सन हूँ, बट मेरी किसी से लड़ाई होगी या कुछ भी हो गया व्हाटएवर, ठीक है। अब मैं किसी से ना लीगल एडवाइस लेना चाहता हूँ। लीगल एडवाइस का मतलब कोई कानूनी सलाह जो होती है वो लेना चाहता हूँ। तो उसके लिए पता मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे घर के ना पास में ही कहीं ना कहीं आप लोग भी जानते होंगे, आप सीएससी जानते होंगे, कॉमन सर्विस सेंटर, जहाँ पर अलग अलग सर्विसेज मिलती है। जैसे मान लो आप, अपना, आपको ना कुछ अपना मान लो अपना कास्ट सर्टिफिकेट बनाना है, आपको किसी का बर्थ सर्टिफिकेट बनाना है, या इस तरह की चीज़ें जो अलग अलग चीज़ें होती हैं, आपको अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनाना है, तो उसके लिए आपको कॉमन सर्विस सेंटर के पास जाना पड़ता है, तो उनको बोलते हैं सी एस सीज। तो आप पता क्या करोगे, आपको कोई कानूनी सलाह चाहिए ना, तो आप जाओगे कॉमन सर्विस सेंटर के अंदर, वहां पर कंप्यूटर के ऊपर या फिर वो आपको टेलीफोन के माध्यम से क्या करेगा, किसी पर्टिकुलर वकील से या किसी पर्टिकुलर ऐसे इंसान से आपको कनेक्ट करवा देंगे, वो आपको कुछ अच्छी लीगल एडवाइस देंगे। उस लीगल एडवाइस को आप यूज करोगे, कहीं ना कहीं इसका फायदा क्या होगा, फायदा ये है कि यार मैं एक सिंपल पर्सन हूँ, मुझे नहीं पता कि मैं कैसे प्रोसीड करूं, मेरी किससे लड़ाई हो गई या कुछ भी कोई झगड़ा हो गया, मुझे अब ये बताओ कि मुझे आगे करना क्या चाहिए। तो वही जो लीगल ओपिनियन है, लीगल एडवाइस है, कानूनी सलाह है, मुझे इनके द्वारा प्रोवाइड करी जा रही है under this tele law programme. ये बात आप इस तरह से इसको समझना। तो हमारे जो मिनिस्टर ऑफ लॉ है उन्होंने उन्होंने बताया है कि 40 लाख बेनिफिशियरीज हमें देखने को मिल गए हैं जिनको इस तरह की एडवाइस दी गई है। तो एक ई इंटरफेस सिस्टम है। यहाँ पर हमारी कोशिश यही है कि जिस लोगों को कहीं ना कहीं लीगल एडवाइस नहीं मिल पाती ना, उन तक हम लीगल एडवाइस पहुंचा पाएं। अब नोटिस करना, कि जो हमारे एडवाइस होती है वो फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है कुछ पर्टिकुलर सेक्शंस को, बाकी लोगों को तीस रुपए चार्ज लगता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके महिलाएं होंगी, schedule caste, schedule tribes, OBC, person with disabilities हो गया, सीनियर सिटीजन, इंडस्ट्रियल वर्कर्स, ये पूरी जो लिस्ट है ना कि victims of disaster, ethnic violence हो गया, अट्रॉसिटी हो गया, अर्थक्वेक हो गया, पर्सन इन कस्टडी हो गया, सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन हो गया, इसके रिगार्डिंग जो भी है उन सभी को एडवाइस मिलेगी बिल्कुल मुफ्त में, ठीक है। ऐसा हमने जो लीगल सर्विस एक्ट है 1987 का उसके अंतर्गत लिखा हुआ है कि उनको फ्री लीगल एड मिलेगी। बाकी जो लोग इसके अलावा बच गए उनको तीस रुपए का एक नॉमिनल फीस यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो तरीका वही है, ठीक है ना, कॉमन सर्विस सेंटर के थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो गया या टेलीफोनिक फैसिलिटीज यहाँ पे दी जाती हैं, ठीक है ना। टेली लॉ मोबाइल ऐप के थ्रू भी आप ये चीज़ एक्सेस कर सकते हो। इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था 2017 के अंदर under law and justice ministry, ठीक है ना। तो ये डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के अंदर आ जाता है उस पर्टिकुलर मिनिस्ट्री के अंदर, ठीक है। तो इस तरह से आप नोटिस कर सकते हो कि ये टेली लॉ प्रोग्राम वर्क करता है। समझ आया? ठीक है। तो ये थे कुछ आज के टॉपिक जो हमें डिस्कस करने थे। अब इन सभी टॉपिक्स के बेसिस के ऊपर आपको ये चार क्वेश्चंस का आंसर देना है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कि कौन सा सही है कौन सा गलत है, फिर इनके आंसर्स हम अकॉर्डिंगली कल डिस्कस कर लेंगे। पिछले लेक्चर के अंदर मैंने जो आपसे क्वेश्चन पूछे थे उनका आपको मैं क्विकली एक बार आंसर बता देता हूँ। एक था मैसिव जायंट Exoplanet, क्या ये वो प्लेनेट होते हैं जिनका कहीं ना कहीं जो मास होता है वो अर्थ से चार गुना बड़ा होता है? नहीं, थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया, यहाँ अर्थ नहीं था, यहाँ बात हो रही है किसकी, जुपिटर की। Getting the point. दूसरा बात, Cambodia का एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, बिल्कुल ही गलत है, कल हमने इसकी लोकेशन देखी थी, तो ये बात बिल्कुल इनकरेक्ट है। तीसरी बात हो रहा है कि अगर स्टेट बोर्ड्स के अंदर ज़्यादा फेलियर होगा तो उससे ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो जो जीईआर है वो कम हो जाएगा, बिल्कुल ठीक बात है, और इंडिया का रैंक भी इससे इंपैक्ट होता है, तो ये बात यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। चौथा बात कर रहा है terracotta plaque of goddess Gajalakshmi, क्या ये गुप्ता पीरियड से बिलोंग करता हुआ हमें कालिंजर फोर्ट से देखने को मिला है? नहीं, कल हमने वो पढ़ा था ना, कौन सा जो हम पढ़ रहे थे, Purana Qila की बात कर रहे थे, तो Purana Qila से मिला है, तो चौथा स्टेटमेंट आपका गलत हो गया। पांचवा, Gongadi Shawls क्या अरुणाचल प्रदेश से रिलेट करते हैं? नहीं, ये रिलेट करते हैं कहाँ से, तेलंगाना से। तो इस तरह से आपके यहाँ पे ये हो गए आपके आंसर्स। इसी तरह से इन सभी क्वेश्चंस का आंसर भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आप बताओगे। भूलना मत, आज शाम आपको पाँच बजे जुड़ना है, स्पेशली जो बिगनर्स हैं उनके लिए तो सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वेबिनार का लिंक जो होगा वो आपको आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो मेक श्योर आप उसको टाइमली ज्वाइन कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आज का लेक्चर। आई होप आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छा समझ आया होगा। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel only IAS nothing else पे जाकर इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। तो ये था आज का लेक्चर, आई होप, तो thank you so much, good bye and good luck.